नमस्कार, news1today देख रहे हैं आप, मैं आपके साथ आकाश शुक्ला। इस वक्त मेरे साथ जो शख्सियत मौजूद हैं वो किसी पहचान के मोहताज नहीं है। आपको बता दें, मध्य प्रदेश के मुरैना से congress विधायक राकेश मावई साहब मौजूद हैं। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका news1today में।
धन्यवाद।
सर, विधानसभा चुनाव बिल्कुल नज़दीक है, लेकिन उसके पहले हम थोड़ा आपके राजनीतिक जीवन के बारे में जानें, क्योंकि आप अभी वर्तमान में congress से विधायक हैं। इसके पहले भी आपने बहुत सारे पदों पे काम किया हुआ है। थोड़ा सा पब्लिक को बताएं जो आप लोग देख रहे हैं कि कहाँ से आपने राजनीति शुरुआत किया।
देखिए, मेरा राजनीतिक सफ़र तीस वर्ष से अधिक है, प्लस। मैंने एन एस यू आई के ब्लॉक अध्यक्ष से शुरू किया नाइन्टी वन में, और जब मैं, आ, मैं पढ़ता था, आ, यानी कि टेंथ या इलेवेंथ, टेंथ में ही था। उसके बाद नाइन्टी टू में मैंने युवक congress का ब्लॉक अध्यक्ष मुझे बना गया, क्योंकि मेरी सक्रियता और जिसको देखकर पार्टी ने देखा कि ये युवा है, लड़का है। और नाइन्टी फोर में मैंने पहला चुनाव लड़ा, जो पार्षद का, और उसी समय मैं बामौर नगर पालिका का पार्षद के साथ साथ मैं उपाध्यक्ष बना।
हम्म। जी।
और मैंने अपने ही एस सी की हमारी महिला थी उनको अध्यक्ष बनाया, आर एच एस सीट थी।
हम्म।
और उसके बाद फिर मैंने दो हज़ार में फिर चुनाव लड़ाया, लड़ा पार्षद का, उपाध्यक्ष बना हमारी पार्टी का। उस समय फिर जनता द्वारा अध्यक्ष का चुनाव आ गया था और हमारे पार्टी का समर्थित अध्यक्ष भी बने थे उस समय, मैं उपाध्यक्ष बना। उसी समय मैं जिला योजना समिति का सदस्य भी बना।
जी।
इससे, इसके साथ साथ मैं युवक congress में प्रदेश में सचिव और युवक congress में प्रदेश में मैं उपाध्यक्ष रहा और लंबे समय तक।
जी।
उसके बाद दो हज़ार पाँच में फिर दस वर्ष मैंने पूरा करके नगर पालिका बामौर में दो हज़ार पाँच में मैं जिला पंचायत के सदस्य का चुनाव ग्रामीण क्षेत्र से लड़ा। वो सर्वाधिक साढ़े दस हज़ार से वोट से मैं जीता।
जी।
फिर निर्वाचित जिला योजना समिति में भी निर्वाचित मैं हुआ और दो हज़ार दस तक मैं निर्वाचित पदों पर रहा और संगठनों पर भी रहा।
जी।
ग्यारह से लेके दो हज़ार ग्यारह में मुझे congress party का जिलाध्यक्ष बनाया। दो हज़ार ग्यारह से लेके मैं दो हज़ार तेईस जनवरी तेईस, दो हज़ार तेईस जनवरी तक मैं पार्टी के जिलाध्यक्ष रहा। इसी बीच में मुझे दो हज़ार बीस में उप चुनाव में congress party ने मुझे, कमलनाथ जी ने, दिग्विजय सिंह जी ने मुझे टिकट दिया और मैं चुनाव लड़ा। और मैंने जो सरकार को गिरा के गए जो विधायक, उन्हीं में से एक विधायक को मैंने हराया।
जी, जी। जी।
और आज मैं उसके बाद मैं आज जिला विधायक के रूप में कार्य कर रहा हूँ। और अभी तक मैंने निर्वाचित आठ चुनाव लड़े हैं।
जी।
ऊपर वाली कृपा से, जनता के आशीर्वाद से मैं आठों चुनाव जीता हूँ। यानी कि मेरा राजनीतिक सफ़र
सक्सेस रहा
निर्वाचित निर्वाचित और संगठन दोनों का अनुभव मुझे एक साथ प्राप्त हुआ।
सर, वर्तमान में आप विधायक हैं, उपचुनाव जीते, लेकिन उसके बाद अभी जो तीन साल का टोटल काम होने वाला है, कार्यकाल होने वाला है, उसके बीच में आपने क्या कुछ काम किया है कि जो जनता आपको बार बार चुनती है और दोबारा आप फिर मैदान में है, क्या काम को लेके अपने जाएँगे जो आपने अब तक किया हुआ है कुछ?
देखिए, मैं आपको बताऊँ, विधायक के रूप में जो कार्य मैं कर सकता था उससे ज़्यादा मैंने किया। सरकार की योजना हो, चाहे केंद्र की हो, चाहे प्रदेश की हो, सत्ता का विधायक हो चाहे विपक्ष का विधायक हो, जिस दल की सरकार होती है उससे पैसा लाया जाता है अपने क्षेत्र में विकास कराने के लिए। आपका जितना जनप्रतिनिधि इतना सजग होना चाहिए कि सरकार की योजना का लाभ उठाकर अपनी विधानसभा में उसको कार्य कराना चाहिए।
जी।
ऐसी कोई ग्राम पंचायत नहीं है मेरे क्षेत्र में जिसमें मैंने नल योजना का कार्य स्वीकृत नहीं कराया है और काम पूरा नहीं हुआ हो और चल रहा है। पानी की टंकी है, सिंबल है, पाइपलाइन है। ऐसे कुछ पाँच छः गांव ऐसे हैं जिनमें मैंने उप स्वास्थ्य केंद्र भी सरकार से स्वीकृत कराए।
जी।
ऐसी कुछ सड़कें हैं चार पाँच जो मैंने सरकार से स्वीकृत करा के उसको कराया।
जी।
और इसके अलावा जो मेरा विधायक निधि का जो पैसा होता है, उस विधायक निधि का पैसे का मैंने सभी ग्राम पंचायत में एक लाख से लेके दस लाख के बीच में मैंने उनको ग्राम विकास के लिए उनको ग्राम पंचायतों में दिया।
हम्म। हम्म।
चाहे वो सीसी में हो, चाहे खरंज उसमें नाली में हो, और चाहे वो विद्युतीकरण में हो। इसके अलावा जो जो मेरे विधानसभा में जो सड़कें जहाँ हैं, उन सड़कों में लोगों को आने जाने के लिए, वाहन का इंतज़ार करने के लिए उनको बैठना पड़ता था खुले आसमान पर। मैंने उसमें पूरे विधानसभा क्षेत्र में सौ से अधिक यात्री प्रतीक्षालय लगाए, जो बारिश के लिए, आम जनता के लिए काम, उसमें बैठने के लिए काम आता है और बरसात में उसमें धूप में बैठने के लिए काम आता है। फिर मैंने देखा और कि मेरे विधानसभा क्षेत्र में, ग्रामीण क्षेत्र में उस समय जो मई आपका मार्च, अप्रैल और मई में जो फसल रहती है तो उसमें कहीं ना कहीं आग लग जाती है और फायर ब्रिगेड हमारे मुरैना से और बामोर से जब पहुंचती है तब तक वो पूरा राख हो जाती है। मैंने उसके लिए हर ग्राम पंचायत में फायर फाइटर टैंकर दिया है, जो जो फायर ब्रिगेड का काम करेगा, प्लस शादी ब्याह में और लोगों को पानी पीने लोगों को पानी देने के लिए काम करेगा।
जी।
मतलब टू इन वन है वो टैंकर जो मैंने दिया है, उसमें पूरा सिस्टम है फाइव ग्रेड जैसा। ये ये जो किया है मैंने विधायक निधि से किया है और जो ढाई वर्ष के कार्यकाल का ये मेरी उपलब्धि है। नगर निगम क्षेत्र में मैं शासन से कमिश्नर के माध्यम से प्रस्ताव भेजकर दस करोड़ की लागत का सड़क के लिए मैं पैसा भी लाया है। तो ये मेरे जो कम समय में जो हो सकता वो मैं कर, लेकिन हम उपेक्षित रहे, सरकार से उपेक्षित रहे कि जिस प्रकार से जहाँ congress के विधायक हैं वहाँ सरकार ने भेदभाव किया, यानी कि भारतीय जनता पार्टी का विधायक है वहाँ उन्होंने पचास पचास करोड़ के ईयर में काम दिए और सरकार बीजे और congress के विधायक है वहाँ उन्होंने दो या तीन करोड़ के काम दिए। तो ये कहीं ना कहीं पक्षपात रहा है और बल्कि मुख्यमंत्री जी को नहीं करना चाहिए।
सर, अभी वर्तमान में जो आप माहौल देख रहे हैं, क्योंकि पिछले चुनाव में लोगों ने जो है congress को चुना हुआ था, लेकिन कुछ नेताओं के बगावत के चक्कर में सरकार गिर गई। आप उसको इस बार कैसे काम करेंगे कि सरकार ना गिरे, क्योंकि लोगों का मन कहीं ना कहीं पिछली बार की तरह फिर से रिपीट हो रहा है, लेकिन आप उसको बगावत जो है कैसे ख़त्म करेंगे, क्योंकि कुछ तो थोड़ा थोड़ा अभी भी देखने को मिल रहा है, और वोट में कैसे कन्वर्ट करेंगे?
देखिए, मैं आपको बताऊं, 2018 में कमलनाथ जी को और congress की सरकार को मध्य प्रदेश की जनता ने बनाया और उन्होंने पूरा, आप जानते हैं कि पाँच वर्ष के लिए मैंडेट दिया। ये मध्य प्रदेश की जनता के लिए कहीं ना कहीं कसक है और उसी कसक के को दूर करने के लिए मध्य प्रदेश की जनता इस बार कमलनाथ जी को मुख्यमंत्री देखना चाहती है, congress की सरकार बनाना चाहती है। और जो कमी रह गई थी उस समय, कुछ सीट कम थी, उसके कारण अन्य दलों का सहयोग भी लिया और उसी के कारण जो बगावत हुई विधायकों के लालच आया, उसको आप मध्य प्रदेश की जनता इतनी सीट देगी कि ये बगावत नहीं कर पाएंगे। और इस बार ये हमारी पार्टी और कमलनाथ जी देख रहे हैं कि जो भरोसेमंद congress का व्यक्ति है, कार्यकर्ता है, जो एनएसयूआई यूथ congress के जिसकी कड़कड़ में congress है, उसको ही वो टिकट देंगे और या अन्य दल से आया है तो उस पर पूरा भरोसा है, उसी को टिकट मिलेगा। यानी कि मैं समझता हूं कि आने वाले समय में बगावत क्या, सोने से भी अगर कोई तोलेगा तो सरकार को हिला नहीं पाएगा।
सर, क्या ये हम मान के चलेगा आने वाले समय में राकेश मावई मध्य प्रदेश के मंत्री बनेंगे?
देखिए, मेरा ये तो शीर्ष नेतृत्व के हाथ में है और मेरा कर्तव्य ये है कि मैं जनता, मुरैना विधानसभा की जनता के लिए मैंने सोचा है कि मेरी सरकार होती है, congress सरकार बनती है, बनने जा रही है वैसे तो, तो सबसे पहले प्राथमिकता मेरी होगी मध्य प्रदेश, हमारे मुरैना ज़िले का विकास कराना, मुरैना विधानसभा का विकास कराना, क्योंकि विपक्ष में होते हुए इतना विकास नहीं हो सकता जितना हम अपेक्षा रखते हैं। सरकार हमारी होगी तो निश्चित तौर पर हम अच्छा विकास भी कराएंगे। और जिस प्रकार से हमने मुरैना शहर को सोच रखा है कि मुरैना शहर को, नगर निगम एरिया को हम इंदौर की तर्ज पर ले जाएंगे, ये मेरा एक आ, आ, जनता के प्रति मेरा आश्वासन और मैं उनको भरोसा देता हूँ कि इस कार्य को मैं करने को जा रहा हूँ। मंत्री बनाना ना मंत्री बनाना ये तो शीर्ष नेतृत्व के हाथ में है।
एक मेरा आखिरी सवाल है, congress ने मैनिफेस्टो जो लिखा हुआ है, जो वायरल हो रहा है, काफ़ी चीज़ें जारी किया हुआ है, उसमें इन्होंने लिखा है कि 100 यूनिट बिजली जो है वो माफ़ हो जाएगी, बाकी 200 यूनिट हाफ हो जाएगी, पुरानी पेंशन को कर दिया जाएगा, बहुत सारे ऐसे बड़े बड़े वादे कर दिए उन्होंने, सिलेंडर को बोला पाँच सौ रुपये में दिया जाएगा, जबकि मध्य प्रदेश सरकार अब का जो बजट है उतना तो वो काफ़ी घाटे में जा चुकी, कर्ज में जा चुकी है, उसको कैसे रिकवर करेंगे? क्योंकि यहाँ तो अभी 2024 तक तो प्रधानमंत्री कोई और है, bjp पार्टी से, कैसे उम्मीद कर रहे हैं आप इतना सब चीज़ें पूरा करेंगे?
देखिए, मैं आपको बताऊं, निश्चित तौर पर हमारे जो मुख्यमंत्री के जो चेहरा हैं आदरणीय कमलनाथ जी, वो बहुत अच्छे सुलझे हुए व्यक्ति हैं और वो कहीं ना कहीं ऐसा कोई निर्यात करेंगे जिससे अपने वादों को पूरा करेंगे। क्योंकि आज हम जो वादा कर रहे हैं वो वादा कोई केंद्र की सरकार के भरोसे थोड़ी कर रहे हैं। आज तो वो स्थिति है कि लुभाने वादे करने के लिए और उसको पूरा करने के लिए मध्य प्रदेश की सरकार कर्ज पे कर्ज, कर्ज पे कर्ज, कर्ज पे कर्ज लेने ले लेकर इसको पूरा कर रही है। हाँ, अगर ये अठारह वर्ष में आज जो कर रहे हैं अठारह वर्ष में करते तो लगता है जी जनता के लिए काम कर रहे हैं। ये तो बस चुनावी है और हो सकता है कि चुनाव के बाद ये कह के दूर हट जाएं कि मध्य प्रदेश की सरकार घाटे में है, कर्ज है, अब इस योजना को हम करने में असमर्थ हैं, अब हम नहीं कर पाए। उदाहरण के तौर पर जो जिस प्रकार से 2014 में हिंदुस्तान की जनता को उन्होंने जो सपना दिखाया था पंद्रह लाख उनके खाते में देने के लिए, जब बारी आई तो वही नेता ये कहने लगे कि तो ये तो जुगला था, एक चुनावी था, वोट हासिल करने थे। तो ऐसा फिर कह दें इनका क्या है, इनकी करनी और कथनी में बहुत अंतर है भारतीय जनता पार्टी का।
आप हमारे साथ मुरैना से congress विधायक राकेश मावई साहब को देख रहे थे। काफ़ी सुलझे हुए और उलझे हुए नेता हैं, आप जवाबों से इसको महसूस कर भी सकते हैं। अगर हम बात करते हैं काम कराने वाला, तो जो हम लोग का पर्सनल सर्वे रहा, जो हमने देखा है काफ़ी हद तक काम किया गया है और भी कुछ चीज़ें हैं जो इस बार उम्मीद लेके जनता के सामने जा रहे हैं। दिल्ली से आकाश शुक्ला की रिपोर्ट।